नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपके स्वागत है। आज मैं बात करने वाला हूँ फ्लाइट के टिकट कैंसिल कैसे करना है। अगर आपने भी ऑनलाइन टिकट बुकिंग कर लिया और अगर आपको यहाँ पर ट्रैवल नहीं करना है तो आपको यहाँ पर टिकट को कैंसिल कैसे करना है। टिकट कैंसिल करने के साथ साथ यहाँ पर आपको चार्जेस कितने पे करने पड़ेगा, सारे डिटेल्स मैंने इस वाले वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। वीडियो को आप लोग कंप्लीट देखते हैं तो अभी आपको यहाँ पर डिटेल्स में पता चलेगा। चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं।
Flight Ticket को कैंसिल करने के लिए सबसे पहले क्या करना है, आपने जो टिकट है इसको ओपन कर लेना है। जैसे कि आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है, मैंने यहाँ पर अपने Flight Ticket को ओपन कर चुका हूँ। अगर आपको ओपन करना नहीं आता है तो मैंने यहाँ पर थोड़ा सा बता देता हूँ। जैसे कि आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है पीएनआर नंबर, पीएनआर नंबर के थ्रू भी यहाँ पर अपने टिकट को ओपन कर सकते हो, नहीं तो आपके ईमेल आईडी पर मिल जाएगा अगर आपने ऑनलाइन टिकट बुकिंग किया है तो। सबसे पहले क्या करना है, टिकट को कैंसिल करने के लिए यहाँ पर नीचे की तरफ आना है। टिकट को ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर इसी तरीके से दिखाई देगा, आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है कैंसिल। तो आपको यहाँ पर ध्यान रखना है टिकट कैंसिल करने से पहले मैंने यहाँ पर एक चीज बता देता हूँ। सपोज मान लीजिए मैंने यहाँ पर 19 तारीख के लिए टिकट बुकिंग किया, सपोज मान लीजिए मेरे को यहाँ पर 19 तारीख को ट्रैवल नहीं करना है, तो यहाँ पर आपको एक अलग से ऑप्शन मिल जाता है, यहाँ पर आप चेंज कर सकते हो। सपोज मान लीजिए यहाँ पर 19 फरवरी दिखाई दे रहा है, सपोज मान लीजिए मेरे को यहाँ पर 1 मार्च को ट्रैवल करना है या 19 मार्च को मेरे को यहाँ पर ट्रैवल करना है, यहाँ पर मैं चेंज कर सकता हूँ। अगर आप यहाँ पर कैंसिल करने से पहले ये सारी चीजें ध्यान रखते हो, आपको यहाँ पर थोड़ा बहुत पैसे बच जाएगा। वो सारे चीजें मैंने यहाँ पर आपको बताई था। अगर आप चेंज करने के लिए चाहते हो तो आपको क्या करना है, यहाँ पर दिखाई दे रहा है चेंज डेट, इसी के ऊपर क्लिक करना है। नेक्स्ट आपके पास यहाँ पर न्यू पेज ओपन हो जाएगा, जैसे कि आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। यहाँ पर अपने पर्सनल डिटेल्स दिखाई देगा, तो आपको क्या करना है, थोड़ा सा नीचे की तरफ आ जाना है। नेक्स्ट आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है चेंज ट्रैवल डेट, तो आपको क्या करना है, इसी के ऊपर क्लिक कर देना है। अगर आप यहाँ पर डेट चेंज करने के लिए चाहते हो तो आपके पास इसी तरीके से पेज ओपन हो जाएगा। नेक्स्ट आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है सर्च फ्लाइट, तो आपको क्या करना है, इसी के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद आप यहाँ पर अपने डेट को चेंज कर सकते हो। मैंने जैसे यहाँ पर 19 फरवरी के लिए टिकट बुकिंग किया है, सपोज मान लीजिए मेरे को यहाँ पर 19 मार्च को ट्रैवल करना है, मैंने यहाँ पर बहुत ही आसान तरीके से चेंज कर सकता हूँ, लेकिन इसका चार्जेस पे करना कितना है वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पर ध्यान रखना बहुत जरूरी है। इसके लिए हमें क्या करना है, यहाँ पर फास्ट पेज पर आ जाना है। जैसे कि आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है, मैंने यहाँ पर फास्ट पेज पर आ चुका हूँ। नेक्स्ट आपको यहाँ पर चार्जेस जो है वो सारे कुछ आपको यहाँ पर दिखाई देगा। जैसे कि यहाँ पर दिखाई दे रहा है 3350 रुपया। अगर मैंने यहाँ पर डेट चेंज करता हूँ, मेरे को यहाँ पर 3350 रुपया अलग से पे करने पड़ेगा। ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। अब मैंने यहाँ पर आपको बता देता हूँ, अगर आप यहाँ पर टिकट को कैंसिल कर दो, टिकट कैंसिल चार्जेस कितना है वो भी आपको यहाँ पर डिटेल्स में पता चल जाएगा। सबसे पहले आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, टिकट कैंसिल करने से पहले अगर आप यहाँ पर एक्सचेंज करने चाहते हो डेट, यहाँ पर बहुत ही आसान तरीके से कर सकते हो, लेकिन आपको यहाँ पर इतना चार्जेस पे करने पड़ेगा। अब मैंने यहाँ पर बताया था, अगर आप टिकट कैंसिल करने चाहते हो तो आपको यहाँ पर क्या प्रोसेस फॉलो करने पड़ेगा। उससे पहले और एक चीज मैंने यहाँ पर बताया था, अगर आप डेट एक्सचेंज करते हो 4 दिन पहले आपको यहाँ पर एक्सचेंज करने पड़ेगा, 4 दिन बाद यहाँ पर आप एक्सचेंज नहीं कर सकते। ये सारी चीजें आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। अब मैंने यहाँ पर बताया था, कैंसिल अगर आप करते हो ये सारी चीजें आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। अगर आप Flight Ticket cancel करते हो 4 दिन पहले आपको यहाँ पर Flight Ticket को कैंसिल करना है। अगर आप यहाँ पर 4 दिन बाद, मतलब 4 दिन बाकी है, सपोज मान लीजिए 19 तारीख को आपको यहाँ पर ट्रैवल करना है और 4 दिन आपके यहाँ पर बाकी है, यहाँ पर आप एक्सचेंज नहीं कर सकते या कैंसिल भी नहीं कर सकते। ये सारी चीजें आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। अगर आप यहाँ पर कैंसिल करते हो, कैंसिल चार्जेस कितना है वो सारे कुछ आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हो तीन हजार छह सौ रुपये यहाँ पर पे करने पड़ेगा, मतलब यहाँ पर आपके टिकट वैल्यू जितना है वो कट जाएगा। सारी चीजें, ये सारी चीजें आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। और टिकट का प्राइस टोटल मेरा कितना था, जैसे कि आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है तीन हजार आठ सौ तेरह रुपया, सारे पैसे मेरा यहाँ पर कट जाएगा अगर मैंने इस टिकट को कैंसिल करता हूँ तो। अगर आप यहाँ पर टिकट कैंसिल करने चाहते हो तो आपको क्या करना है, यहाँ पर दिखाई दे रहा है कैंसिल, इसी के ऊपर क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपके पास इसी तरीके से पेज ओपन हो जाएगा। आपके टोटल टिकट का वैल्यू कितना है वो सारे कुछ आपको यहाँ पर दिखाई देगा। उसके बाद आपको यहाँ पर दिखाई देगा कितना यहाँ पर टोटल चार्जेस लगने वाला है। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हो, अगर मैंने इस टिकट को कैंसिल करता हूँ मेरे को एक भी पैसे नहीं मिलेगा। ये सारी चीजें आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। अगर आप फ्लाइट टिकट बुक करते हो आपको यहाँ पर कैंसिल नहीं करना है। अगर आप कैंसिल करते हो बहुत सारे यहाँ पर आपको चार्जेस पे करने पड़ता है। मैंने यहाँ पर आपको बताता हूँ, अगर आप इस पैसे को बचाने चाहते हो, सपोज मान लीजिए अगर आपको यहाँ पर टिकट को कैंसिल करना है, इसके लिए आपको यहाँ पर कुछ चीजें ध्यान रखना बहुत जरूरी है। अगर आप फ्लाइट के टिकट ऑनलाइन बुक करते हो तो मैंने यहाँ पर पहले टिकट बुकिंग वाले साइड में जाकर डिटेल्स में बताया था। जैसे कि आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है, मैंने यहाँ पर ओपन कर चुका हूँ। सपोज मान लीजिए अगर आपको इस वाले फ्लाइट को बुकिंग करना है तो आपको क्या करना है, इसी के ऊपर क्लिक करना है। मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखा हूँ चीप प्राइस में आप फ्लाइट के टिकट कैसे बुक कर सकते हो, सारे वीडियो आपको मिल जाएगा। इस वाले वीडियो के नीचे मैंने उस वाले वीडियो के लिंक दे दूंगा। मैंने अड़तीस सौ रुपया में टिकट कैसे बुक किया था, जो कि छह सात हजार के टिकट है, वो कैसे मैंने बुक किया था उसके बारे में भी मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखा हूँ। उस वाले वीडियो को चेक कर सकते हो कैसे आप यहाँ पर चीप रेट पे फ्लाइट के टिकट बुक कर सकते हो। नेक्स्ट आपको क्या करना है, यहाँ पर नीचे की तरफ आना है। यहाँ पर आपको एक चीज ध्यान रखना है, टिकट बुकिंग करने के टाइम में अगर आप यहाँ पर सात सौ निन्यानवे रुपया पे कर देते तो यहाँ पर सारे पैसे यहाँ पर रिफंड मिल जाता। यहाँ पर चार्जेस कितना लगता, टैक्स प्लस यहाँ पर आठ सौ रुपया यहाँ पर मेरा काट जाता, लेकिन यहाँ पर कम से कम दो अढ़ाई हजार रुपया मेरे को रिटर्न मिल जाता। मैंने यहाँ पर कैंसिल चार्जेस पे नहीं किया था, इसी वजह से मेरा यहाँ पर सारे पैसे कट जाएगा। क्यों काटेगा, मैंने यहाँ पर आपको डिटेल्स में बता दिया। जैसे कि यहाँ पर चार्जेस कितना है, जैसे कि आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है, मैंने बैक जाके दोबारा आपको दिखाई देता हूँ। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हो इसका चार्जेस कितना है, तीन हजार छह सौ रुपया। यहाँ पर मैंने कैंसिल करता हूँ तो मेरे को एक भी पैसे नहीं मिलेगा। अगर आप कैंसिल करने चाहते हो तो आपको क्या करना है, यहाँ पर दिखाई दे रहा है कॉन्फर्म कैंसिलेशन, इसी के ऊपर क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपके जो टिकट है यहाँ पर इसी तरीके से कैंसिल हो जाएगा, लेकिन एक भी पैसे आपको यहाँ पर नहीं मिलेगा। नेक्स्ट क्या करना है, यहाँ पर दिखाई दे रहा है ट्रैक रिफंड, इसी के ऊपर क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद अपने मैसेज पर या ईमेल आईडी पर आपको यहाँ पर कॉन्फर्मेशन मैसेज मिल जाएगा, लेकिन यहाँ पर एक भी पैसे नहीं मिलेगा। ये सारी चीजें आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। अगर आप फ्लाइट टिकट बुकिंग करते हो आपको यहाँ पर ट्रैवल करने की कोशिश करना है, आपको यहाँ पर कैंसिल नहीं करना है। जैसे कि मैंने यहाँ पर आपको लाइव प्रूफ दिखाया, अगर आप टिकट कैंसिल करते हो एक भी पैसे आपको यहाँ पर नहीं मिलेगा। मेरा यहाँ पर रिफंड मिलता, मैंने अगर यहाँ पर आठ सौ रुपया पे पहले कर देता टिकट बुकिंग करने के टाइम में तो मेरे को यहाँ पर थोड़ा बहुत पैसे रिफंड मिलता।
आपको भी यहाँ पर रिफंड मिलने का चांसेस होता। अगर आपके अमाउंट ज्यादा होता यहाँ पर आपको थोड़ा बहुत पैसे मिल जाता। तो ये सारी चीजें आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। पहले अगर आप टिकट बुकिंग करते हो आपको यहाँ पर ध्यान रखना है जो Cancellation charges है आपको यहाँ पर इसी के ऊपर क्लिक करना है। अगर आप Flight Ticket cancel नहीं करने चाहते हो तो आपको क्या करना है, इसी के ऊपर क्लिक नहीं करना है, आठ सौ रुपया एक्स्ट्रा आपको पेमेंट नहीं करना है। ये सारी चीजें आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। और जो भी चार्जेस है मैंने यहाँ पर आपको डिटेल्स में बता दिया। तो अगर आप भी यहाँ पर टिकट को कैंसिल करने चाहते हो इसी तरीके से टिकट को कैंसिल कर सकते हो, लेकिन आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, मैंने बार बार बता रहा हूँ आपको यहाँ पर Flight Ticket cancel नहीं करना है, आपको एक भी पैसे नहीं मिलने वाला है। तो ये सारी चीजें आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। अगर ये जानकारी अच्छा लगा तो लाइक Share Comment करना बिल्कुल ना भूले।